सात बेलपत्र इस mahashivratri पर करेंगे आपके सारे कार्य सिद्ध। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं mahashivratri 2024 के बारे में। और जब भी मनोकामनाओं की बात आती है, जब भी काम को सिद्ध करने की बात आती है, या जब भी ऐसी बात आती है कि हम रोगों से ग्रसित हैं और हमसे उनको दूर होने में बहुत समस्याएं हो रही हैं, यानी कि किसी भी उपाय से, किसी भी दवा से हमको रोगों से मुक्ति नहीं मिल पा रही है, दीर्घायु होना चाहते हैं, तो आप मानकर चलिए बाबा महाकाल की कृपा आपके ऊपर यदि है तो मानकर ये चलिए कि आपके जीवन में समस्याएं दूर भागने लगती हैं, आप स्वस्थ होने लगते हैं, दीर्घायु आप होते हैं। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सात बेल पत्र के एक ऐसे महा उपाय की जो इस mahashivratri पर किया जाएगा तो आपको निश्चित रूप से एक तो आपके सारे कार्य सिद्ध होंगे, और किस दिन मनाई जाएगी यह shivratri, कौन सी डेट है, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो को अंत तक देखेंगे तो एक छोटा सा उपाय करने से या इस वर्ष mahashivratri को इस तरीके से जो मैं बता रहा हूं मनाएंगे तो आपके आने वाले वर्ष में आपको लाभ उन्नति देखने को मिलेगी। वीडियो हमारा आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। आप हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। राधे राधे मित्रों, स्वागत है ASTRO ASRAM पर। आज हम बात कर रहे हैं mahashivratri 2024 महापर्व की। mahashivratri को अलग-अलग तरीके से लोग देखते हैं। बहुत सारे स्थानों पर कांवर का बहुत चलन रहता है कि माता गंगा का जल लाकर भगवान शिव को अभिषेक किया जाता है, जिसको कांवर भी कहते हैं, वो चढ़ाया जाता है। बहुत जगह पर अलग-अलग प्रकार के धतूरे के उपाय, नारियल के उपाय, अलग-अलग तरीके के बहुत सारे उपाय किए जाते हैं, खास तौर पर shivratri के दिन। और shivratri और mahashivratri की अगर हम बात करें तो भगवान के विवाह के उल्लास का जो समय है ये इतने अच्छे तरीके से मनाया जाता है कि आप समझ के चलिए कि वर्ष में एक बार मनाया जाने वाला भगवान शिव का ये त्योहार बाकी सभी शिव के किए गए उपाय और किए गए त्योहारों पर भारी पड़ जाता है। यानी कि सबसे उच्च और सबसे महान और सबसे अच्छा उपाय करने का समय भगवान शिव का shivratri के दिन होता है। इस दिन भगवान सब पर कृपा करते हैं। और खास बात मैं बता दूं, इस पृथ्वी पर जहां जहां पर शिवलिंग है वहां पर मंदिर में पूजा होती है, नहीं होती है, कितना पुराना है, कितना नया है, रोज जल चढ़ता है, नहीं चढ़ता है, इससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन shivratri जो आती है, जिसको mahashivratri के नाम से आप लोग जानते हैं, mahashivratri के दिन और रात्रि 24 घंटे के समय पर भगवान शिव का वास हर shivratri के दिन कहां पर होता है? हर शिवलिंग में होता है। तो आप ये ध्यान रखें कि आपके आसपास कोई भी शिवलिंग है, अगर shivratri के दिन वहां पर भी आप यह उपाय करते हैं तो आपको बाबा महाकाल उज्जैन का भी वही लाभ मिलेगा और आप कहेंगे तो बनारस का भी आपको बाबा का वही लाभ मिलेगा। यानी कि shivratri के दिन हर मूर्ति में, हर शिवलिंग में शिव का वास होता है, ऐसा शास्त्रों में लिखा गया है और शिव पुराण साफ साफ ये बात कहता है। क्या उपाय है समझिए। सात बेलपत्री आपको ऐसे लेने हैं जो बिना टूटे चटके हों, यानी कि खंडित नहीं होने चाहिए। तीन पत्ते वाले यानी तीन लीफ वाले बेलपत्री आप सात साफ सुथरे निकाल लीजिए, उनका धो उनको धोकर शुद्ध कर लीजिए और पहले से चंदन घिसकर रखिए। ध्यान ये रहे, चंदन जो प्रयोग करना है लकड़ी वाला घिसा हुआ होना चाहिए। लकड़ी वाला चंदन घिसा हुआ आप तैयार रखिए और आप किसी लकड़ी से, किसी सींक से, उंगली से उन तीनों बेलपत्र पर अलग अलग, एक पर लिखिए ओम, एक पर लिखिए नमः, एक पर लिखिए शिवाय, यानी ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ऐसे सात बेलपत्र आप तैयार करिए और अपने आसपास shivratri के दिन शाम के समय यह उपाय करेंगे तो बहुत लाभकारी है। शिव मंदिर जाइए, शिवलिंग पर एक बेलपत्र चढ़ाइए और अपनी मनोकामना बोलिए, फिर दूसरा बेलपत्र चढ़ाइए, अपनी मनोकामना बोलिए। ऐसे ही एक एक करके सात बेलपत्री आप चढ़ाएंगे अलग अलग और अपनी मनोकामना जो भी आपकी है वो बोलते जाएंगे, जो भी कार्य है सिद्धि के लिए आप चाहते हैं वो बोलते जाएंगे। और उसके ऊपर से एक लोटा शुद्ध जल आप अर्पित कर दीजिए। आप इस mahashivratri जो 8 मार्च 2024 को पड़ रही है, यदि यह उपाय करते हैं तो 8 मार्च 2024 को किया गया है यह उपाय, आने वाले जीवन के जो वर्ष हैं या खास तौर पर 2024 का जो वर्ष है, आपको उन्नति दिलता या देता हुआ दिखाया जाएगा या देखा जाएगा। अब आप जब यह उपाय करते हैं तो इस उपाय को कितने लोग भी घर के कर सकते हैं, अपने अपने लिए भी कर सकते हैं, या माता अपनी संतान के लिए या कोई भी पत्नी अपने पति के लिए भी इस उपाय को कर सकती है। यह उपाय shivratri के दिन ही होना है, विशेष रूप से ध्यान रखें, जो 8 मार्च 2024 को है। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। आप हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। राधे राधे।